नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Mizoram University, जो एक Central University है। यहाँ गेस्ट फैकल्टी का बहुत सारे जॉब निकला है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो 21 डिपार्टमेंट में यहाँ vacancy निकला है और इसके साथ साथ आपको जो सैलरी मिलेगा ये कंसोलिडेटेड सैलरी पचास हजार करके मिलेगा। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे और वहां जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है Mizoram University का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ मेंशन किया गया है, आप पढ़ सकते हो, guest faculty advertisement number one of two zero two one. यहाँ देखिए, यहाँ मेंशन किया गया है आपको जो सैलरी मिलेगा ये आ, 1500 करके पर लेक्चर के हिसाब से मिलेगा, नहीं तो आपको मंथली पचास हजार करके मिलेगा। तो चलिए हम डायरेक्ट इसका एडवर्टाइजमेंट देख लेते हैं। और इसके लिए देखिए जो मिनिमम जो क्वालिफिकेशन रखा गया है, आपके पास कम से कम, आ, पीजी डिग्री होना चाहिए और जिसमें आपका 55% मार्क्स होना चाहिए और उसके साथ साथ मिनिमम जो एलिजिबिलिटी ये है नेट, सेट या स्लेट, ठीक है, ये होना कंपलसरी है क्योंकि ये Central University है। यदि किसी के पास पीएचडी है तो ये अच्छा है, ठीक है। तो हम चलते हैं, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए मेंशन किया गया है आपको अप्लाई कैसे करना है। Applicants are required to submit their application annexure 1 along with the criteria for the guest faculty annexure 2। ये दो annexure आपको ये इसी, आ, आ, नोटिफिकेशन के नीचे आपको मिल जाएगा। इसको आपको डाउनलोड करना है, डाउनलोड करके इसको फिलअप करना है और इसके साथ साथ जितने भी सारे आपका सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स है इसको अटैच करके एक ही पीडीएफ बनाना है। और इसके बाद आपको इसका जो रेस्पेक्टिव जो ईमेल आईडी है इसी ईमेल आईडी पर आपको भेजना है। और इसका भेजने का लास्ट डेट क्या है, 15 अगस्त 2021, ठीक है। और उसमें आपको मेंशन करना है जो ईमेल में कि गेस्ट फैकल्टी एप्लीकेशन आप भेज रहे हो, ठीक है, और कौन सा डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई कर रहे हो ये भी आपको मेंशन करना है। Then ये है आपका डिपार्टमेंट, आप यहाँ देख सकते हो डिपार्टमेंट के साथ साथ कितने vacancy है बीच में ये दिया गया है। और उसके साथ साथ राइट साइड में आप देख सकते हो कि इसका जो रेस्पेक्टिव जो, आ, आ, ईमेल आईडी है ये आपका दिया गया है। जैसे कि इंग्लिश, इंग्लिश डिपार्टमेंट में टोटल जो vacancy है ये है 1, ठीक है। और आपको जो भी आप अप्लाई करना चाहते हो इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के लिए आपको इस ईमेल आईडी पर आपको भेजना पड़ेगा। यहाँ देखिए जो ईमेल आईडी मेंशन किया गया है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार आप यहाँ देख सकते हो पॉलिटिकल साइंस में एक vacancy है, सोशियोलॉजी में 2 है, देन साइकोलॉजी में 1, देन, uh, क्लिनिकल साइकोलॉजी में 2, सोशल वर्क में 1, जूलॉजी में 2, मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटर साइंस में 1, फिजिक्स में 1, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री में 1, फूड टेक्नोलॉजी में 2, टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट में 3, आर्किटेक्चर में 2, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में 3, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में 1, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में 2, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 1, सिविल इंजीनियरिंग में 1 and B tech common courses जो है इसमें मैथमेटिक्स के लिए 2, फिजिक्स के लिए 1 एंड इंग्लिश के लिए 1। ये सारे के सारे सब्जेक्ट में सारे सारे डिपार्टमेंट में vacancy है।
तो जो भी आप अप्लाई करना चाहते हो, ये जो ईमेल आईडी दिया गया है इस ईमेल आईडी पर आप भेज सकते हो। इसके लिए देखिए मिनिमम क्वालिफिकेशन जैसे कि मैंने आपको बताया, आपके पास कम से कम, आ, जो मास्टर्स डिग्री होना चाहिए और उसके साथ साथ आपका नेट क्वालिफाई होना चाहिए, और जिसके पास नेट नहीं है तो उसके पास एमफिल या पीएचडी होना जरूरी है। बाकी आप हर डिपार्टमेंट के हिसाब से यहाँ मेंशन किया गया है पीएचडी, जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आप चाहो तो इसको भी चेक कर सकते हो। और एक चीज़ यहाँ देखिए मेंशन किया गया है, यदि आपके पास पीएचडी नहीं है तो आपका जो सैलरी क्या होगा, हर लेक्चर के हिसाब से, पर लेक्चर के हिसाब से आपको 1300 करके मिलेगा, ठीक है। नहीं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा 36,000 पर मंथ आपको मिलेगा। और जिसके पास पीएचडी है तो उसको जैसे मैंने बताया 1500 रुपया पर लेक्चर के हिसाब से मिलेगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपको, आ, जो 50,000 आपको मंथली मिलेगा। और इसके साथ आपका मास्टर्स डिग्री में 55% होना जरूरी है। आप अपने रेस्पेक्टिव डिपार्टमेंट का आप, अ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख सकते हो, लगभग सारे के सारे सेम है, ठीक है। बाकी ये है आपका अनेक्सचर 1, इसी को आपको डाउनलोड करना है। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट है, इसी को डाउनलोड करना है। और इसी के नीचे देखिए अनेक्सचर 2 भी दिया गया है, इसको भी आपको डाउनलोड करना है। करके इसको फिलअप करके आपको एक पीडीएफ बनाना है और इसी पीडीएफ में आपका जो जितने भी सारे सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स है, रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स है ना, जो एक्सपीरियंस लेटर है, सारे के सारे ऐड करके आपको इस ईमेल आईडी पर भेजना है 15 अगस्त से पहले। तो ये था इसका डिटेल्स। जो भी आप इंटरेस्टेड हो, जितना जल्दी हो सके आप अप्लाई कर लीजिए। इसका जो नोटिफिकेशन है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप चाहो तो इसको डाउनलोड, डाउनलोड करके भी आप देख सकते हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.